इंटिनेट सेंसेशन और्फी जावेद आज अपने दम पर Entertainment World का एक बड़ा नाम बन चुकी है उर्फी उन स्टार्स में से एक है जन्ह लोगों की ट्रॉलिंग का हार दिन सामना करना पड़ता है बिंदाज और भी बाग उर्फी खुद को तूठने नहीं देती वे एक स्ट् और तो पजरीना बखु भी जानती हैं लेकिन उनकी जंदगी में एक मोड ऐसा है जब उन्होंने सूसाइट करने का थाना जी हां और फी जावेद ने अब अपनी नए इंट्रवियू में कुछ ऐसे शौकिंग खलासिक की है जिन्हें जानकर आप दंग रह जाएंगे उर् उने पाक में सोना पड़ता था दोस्तों के घर कुछ दिनों के लिए रही हूं सर्दियों में बिना रजाई और बिना बिस्तर के मैं फर्श पर ही सोई हूं उर्फी ने आगे कहा लेकिन आज मेरे पास सब कुछ है मैं गुजरे समय को देखती हूं तो मैं लकी ब्लेस्ट संone करती हों मुझे को बाद इस बात को लेकर कि मैंने धिव अनहीं किया। उर्फी ने कहा मुझे याद है कि काई बार ऐसा समय home जब मैं गिव अ करना चाहती थी मैं खुद को जान से मानना चाहती थी लेकिन मुझे खुशी है कि उस मुश्किल समय में मैंने गिव अप नहीं किया हर कोई अपनी जंदगी में डिप्रेशन से गुजरता है जब आपके पास खाने और अपने परिवार का पेट भरने के लिए पैसा नहीं होत कि जब भी किसी ने मुझे नीचा दिखाने की कोशिश की है तो मैं उस गलत सावित करने के लिए जिद पर अड़ जाती हूं लोगों ने मुझे बहुत गंदी बाते बोली हैं जैसे तू तो शो में साइड रोल करती ही रह जाएगी तू तो ऐसी ही है तू तो गरीब है उर से निकल जाने को कहा और हर कोई तेख रहा था मेरे लिए वह बहुत शर्मनाक पल था ऐसी चीजों ने ही मुझे स्ट्रॉंग बनाया है उर्फी जावेद आज एक फैशनिस्टा बन चुकी है फैशन के मामले में उर्फी का किसी के साथ कोई कंपाराजन नहीं उर्फी का फ करें और अगर आपको ऐसे ही खबरों से अपडेट रहना है तो आपको मारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें